टू डिस्कस करते हैं। इसका नाम है micro small and medium enterprises in India. अभी रिसेंटली जो MSME मंत्रालय है भारत सरकार का, उन्होंने गाइडलाइंस जारी की हैं, क्लासिफिकेशन किया है MSME का, और दो एक जुलाई 2020 की ये क्लासिफिकेशन है। इसमें साथियों जो MSME का क्लासिफिकेशन जो होता है उसमें पहले मैन्युफैक्चरिंग का क्लासिफिकेशन अलग होता था और जो सर्विस इंडस्ट्रीज़ हैं उनका क्लासिफिकेशन अलग होता था। लेकिन अब क्या है, दोनों की डेफिनेशन जो है मर्ज कर दी गई है, दोनों का क्राइटेरिया सेम कर दिया गया है। और इनका क्राइटेरिया जो होता है MICRO स्मॉल और मीडियम में डिवाइड करने का, ये क्राइटेरिया जो है ये बेस्ड होता है कि कितना इन्वेस्टमेंट प्लांट एंड मशीनरी में किया गया है और एनुअल टर्नओवर कितना है उनका। और एनुअल टर्नओवर और प्लांट एंड मशीनरी में इन्वेस्टमेंट, इन दोनों क्राइटेरिया के हिसाब से उस इंडस्ट्री को MICRO, स्मॉल या मीडियम में क्लासीफाई किया जाता है। तो कोई इंडस्ट्री अगर है उसको MICRO में अगर क्लासीफाई करना है तो इसका मतलब ये है कि उसका जो प्लांट एंड मशीनरी में इन्वेस्टमेंट है वो एक करोड़ से कम होना चाहिए और साथ ही उसका जो एनुअल टर्नओवर है वो पाँच करोड़ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो जिसका इन्वेस्टमेंट एक करोड़ से कम है, टर्नओवर पाँच करोड़ से कम है, वो MICRO हो गई। और जिसका इन्वेस्टमेंट मशीनरी और प्लांट में, इक्विपमेंट में दस करोड़ से कम है लेकिन एनुअल टर्नओवर जो है वो पचास करोड़ से कम है, वो स्मॉल की कैटेगरी में आएगा। और जिनका जो है प्लांट एंड मशीनरी में दस करोड़ से ज़्यादा है इन्वेस्टमेंट लेकिन पचास करोड़ से कम है और प्लस टर्नओवर जिनका ढाई सौ करोड़ से कम है वो मीडियम में आएंगे। तो स्मॉल, इस तरह से MICRO, स्मॉल और मीडियम की ये डेफिनेशन हो गई। एक करोड़ तक के MICRO में, एक से दस करोड़ स्मॉल और दस से पचास मीडियम। ये तो हो गई मशीनरी और इक्विवेलेंट इक्विपमेंट में इन्वेस्टमेंट। एनुअल टर्नओवर के हिसाब से पाँच करोड़ से कम वाली MICRO में, पचास करोड़ से कम, पाँच से पचास स्मॉल और पचास से ढाई सौ, ढाई सौ करोड़ मीडियम। तो ये साथियों क्लासिफिकेशन हो गई। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें से डायरेक्ट आपको क्वेश्चन मिलेगा एग्जाम में, इसको ज़रूर याद रखें क्योंकि ये रिसेंटली अभी चेंज भी हुआ है तो इसलिए और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है ये। ऑब्जेक्टिव साथियों क्या हैं MSME को बनाने के लिए, इनको क्लासीफाई करने के। इसमें यह है कि MSME की वजह से जो प्रोडक्शन है, इनका कंट्रीब्यूशन जो है डोमेस्टिक प्रोडक्शन में काफ़ी ज़्यादा रहता है और एक्सपोर्ट अर्निंग्स काफ़ी ज़्यादा ये करवाती हैं MSME इंडस्ट्रीज़। और इनमें इन्वेस्टमेंट की रिक्वायरमेंट काफ़ी कम रहती है, जैसे हम ये अपने क्लासिफिकेशन में देखा था। तो लो इन्वेस्टमेंट रिक्वायरमेंट है, ऑपरेशनल फ्लेक्सिबिलिटी रहती है इसमें क्योंकि छोटी इंडस्ट्री है तो ऑपरेशंस में फ्लेक्सिबिलिटी कई तरह की रहती है, मोबिलिटी रहती है, आसानी से शिफ्टिंग इनके ऑफिसेज वगैरह की हो सकती है क्योंकि वर्कफोर्स कम होती है, स्मॉल स्केल में काम कर रही होती है ये। और कैपेसिटी होती है इंडिजिनस टेक्नोलॉजी बिल्ड करने की।
इंडिजिनस इंडिजीनस जो है हमारी अपनी खुद की टेक्नोलॉजी डेवलप करने में भी ये इंडस्ट्रीज़ हेल्प करती हैं और कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ाती हैं। जितनी ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ होंगी, MICRO स्मॉल और मीडियम स्टार्टअप्स वगैरह जितने ज़्यादा होंगे तो उस हिसाब से कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ेगी डोमेस्टिक और एक्सपोर्ट मार्केट में। तो ये इनके ऑब्जेक्टिव्स हैं। साथ ही कुछ लिमिटेशंस भी हैं साथियों MSME की। जो लिमिटेशंस हैं कि कैपिटल बेस इनका कम होता है तो एक्सपेंशन में कई बार दिक्कत आती है क्योंकि कैपिटल की ज़रूरत पड़ती है हर तरह के एक्सपेंशन में और ग्रोथ के लिए। कंसंट्रेशन जो है फंक्शन का एक या दो लोग होते हैं उनके हाथ में होता है कि ज़्यादातर ऐसा होता है कि प्रोप्राइटरशिप फर्म है या पार्टनर्स हैं तो इसमें कुछ एक चंद लोग, दो चार लोग जो हैं फैमिली मेम्बर्स इकट्ठा हो जाते हैं, वो बना लेते हैं, तो उनके हाथ में कंसंट्रेशन रहता है फंक्शन का, तो कई बार डिसीजंस उतने अच्छे नहीं होते हैं। इनएडिक्वेट एक्सपोजर होता है इंटरनेशनल इन्वायरमेंट का, क्योंकि छोटी फर्म होती है, लोकल एरिया में ऑपरेट कर रहे होते हैं तो उन्हें एक्सपोजर कम रहता है, इंटरनेशनल इन्वायरमेंट कैसा चल रहा है क्या है। और inability to face impact of W T O regime, जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की जो गाइडलाइंस आएंगी हैं आई हुई, तो उनकी जो रजीम है अगर उसमें कुछ चेंज होता है, उन गाइडलाइंस में कुछ चेंज होता है तो उनको फेस करने की कैपेसिटी इनकी नहीं होती क्योंकि उनके पास उतने फंड्स नहीं होते। अगर कोई क्राइटेरिया कोई मॉडिफाई किया जाता है तो उसको आसानी से मीट कर ले। Inadequate contribution towards R and D, research and development में ज़्यादा कंट्रीब्यूशन नहीं कर पाते हैं क्योंकि वही रीज़न है, क्योंकि उनके पास उतने फंड्स जो हैं सफिशिएंट नहीं होते हैं। लैक ऑफ प्रोफेशनलिज्म, तो क्योंकि ये ज़्यादातर कम जो इसमें लोग इन्वॉल्व होते हैं या फैमिली मेम्बर्स इन्वॉल्व होते हैं, प्रोप्राइटरशिप या पार्टनरशिप फर्म्स होती हैं, तो उसमें प्रोफेशनलशिप थोड़ी कम होती है, प्रोफेशनलिज्म एक तरह से फैमिली बिजनेस टाइप का ये रहता है। अब MSME को साथियों फाइनेंस की बात आती है तो MSME हमने जैसे पिछले Priority sector lending वाले चैप्टर में पढ़ा था, MSME जो है वो इंपॉर्टेंट पार्ट है Priority sector lending का। तो Priority sector lending के टारगेट्स जो बैंक को दिए होते हैं उनमें जो MSME को जो लोन देना है वो भी उसी का पार्ट है। उसमें जब बैंक जो एम MSME को क्रेडिट फाइनेंसिंग करते हैं तो साथ ही अपना Priority सेक्टर का टारगेट है वो भी पूरा करते हैं। SIDBI जो है ये principle financial institution है जो कि प्रमोट करता है financing and development of M S M S M E sector. तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है साथियों, इसको याद रखिएगा। SIDBI MSME sector का principle institution है जो कि प्रमोट करता है फाइनेंसिंग और development of MSME. Commercial bank भी प्रोवाइड करते हैं term loan और working capital finance provide करते हैं एमएसएमईज को। साथ ही अब साथियों क्या हुआ है, रिसेंटली एमएसएमईज ने अल्टरनेटिव सोर्स भी फंडिंग के तलाशे हैं कुछ एमएसएमईज ने, जैसे कि Primary और secondary security market में एंटर करना, अपने आईपीओ शेयर वगैरह अपने मार्केट में लाना, लिस्टिंग करना होना, या venture capital जो है, private equity है, external commercial borrowing है, साथ ही Factoring सर्विस के द्वारा फाइनेंसिंग जुटाना, तो इन सब में भी जो है एमएसएमई जो हैं अब आ रही हैं और बैंक के अलावा बाकी सोर्सेज से भी फंडिंग इकट्ठा कर रही हैं।
लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप क्या होता है, जैसे कि नाम सजेस्ट कर रहा है साथियों, एक तो लिमिटेड लाइबिलिटी है, दूसरा ये पार्टनरशिप फर्म होती है। तो ये वो पार्टनरशिप फर्म होती हैं जिसमें सारे पार्टनर्स की या कुछ एक पार्टनर्स की लाइबिलिटी जो है वो लिमिटेड होती है। और ये लिमिटेड लाइबिलिटी का कॉन्सेप्ट साथियों हमने लिमिटेड कंपनी में भी पढ़ा था। लिमिटेड जो कंपनियां होती हैं, प्राइवेट लिमिटेड, पब्लिक लिमिटेड, उनमें भी लिमिटेड लाइबिलिटी होती है। और इस पर मैं एक सेपरेट वीडियो अपने चैनल पर और डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूँ कि लिमिटेड लाइबिलिटी क्या होती है प्राइवेट लिमिटेड कंपनी केसेस में। तो वहाँ पे आप जाके आप वो वीडियो देख सकते हैं, आपको सारे कॉन्सेप्ट लिमिटेड लाइबिलिटी के क्लियर हो जाएंगे। शॉर्ट में साथियों बता देता हूँ यहाँ पे भी कि लिमिटेड लाइबिलिटी के केस में क्या होता है कि अगर दो पार्टनर हैं या तो एक पार्टनर ने अगर कोई गलत डिसीजन लिया है तो उस डिसीजन का जो लाइबिलिटी है वो उसी के ऊपर रहेगी, दूसरे पार्टनर के ऊपर नहीं रहेगी। लिमिटेड लाइबिलिटी के केस में क्या होता है, जितना उसका शेयर होल्डर, जितनी उसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न है, जितना उसका इन्वेस्टमेंट है, उस पर ही उतनी ही लाइबिलिटी उस पर्सन की है जितनी उसकी शेयर होल्डिंग है उसमें। ऐसा नहीं है कि पूरी की पूरी लाइबिलिटी जो है वो एक ही पार्टनर पे आ जाएगी। जबकि जो नॉर्मल जो पार्टनरशिप फर्म होती हैं उसमें आपने पढ़ा होगा ज़रूर, पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि both the partners are severely liable, fully and severely liable, मतलब पूरी तरह से पार्टनरशिप का कोई भी अगर आ, कुछ डिफ़ॉल्ट होता है क्रेडिट में या कुछ उनके जो बैंक की तरफ से कुछ अगर वसूली करना है उनसे, उनके खाता ख़राब है कोई, तो अगर जो पार्टनर कोई एक भी पार्टनर है जिसके खाते में पैसा है तो उसको बैंक जो है वो अटैच कर सकता है, उसमें से सेट ऑफ कर सकता है। तो फुल्ली एंड सीवियरली लाइबल होते हैं नॉर्मल जो पार्टनरशिप होती है। लेकिन लिमिटेड लाइबिलिटी के केस में ऐसा नहीं होता साथियों। ये क्या है, सेपरेट कॉर्पोरेट और लीगल एंटिटी है फ्रॉम इट्स पार्टनर्स, और इसमें सक्सेशन जो भी होता है वो भी परपेचुअल होता है। इसकी जो मिलती जुलती है साथियों, ये काफ़ी कुछ जो इसमें जो ये करेक्टरिस्टिक है, हालांकि ये पार्टनरशिप होती है लेकिन करेक्टरिस्टिक इसके काफ़ी कुछ जो लिमिटेड कंपनीज़ हैं उनकी तरह होते हैं। साथ ही ये पार्टनरशिप एक्ट के अंडर में काम नहीं करती है। पार्टनरशिप प्रोविज़न जो है इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 के, वो इस पर एप्लीकेबल नहीं होते हैं। और इसको कौन रेगुलेट करता है, ये रेगुलेट होती है contractual agreement between the partners जो है उसके द्वारा ये रेगुलेट की जाती है। साथ ही एक और नियम है कि लिमिटेड लाइबिलिटी जो पार्टनरशिप जो फर्म है उनके लिए मैंडेटरी है कि वो अपने नाम में लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप या फिर शॉर्ट फॉर्म में एलएलपी, ये इसको उनको मेंशन करना होगा अपने नाम के साथ। क्रेडिट रेटिंग साथियों क्या होता है और इसके बेनिफिट क्या हैं। क्रेडिट रेटिंग आपने अक्सर नाम सुना होगा, जब भी बैंक कोई इंडस्ट्री को लोन वगैरह देते हैं तो अब क्रेडिट रेटिंग बैंक्स करते हैं उनकी। ये थर्ड या फिर कई बार थर्ड पार्टी रेटिंग कराई जाती है। तो थर्ड पार्टी रेटिंग एक तो इंटरनल रेटिंग होती है जो बैंक्स की खुद की होती है। थर्ड पार्टी रेटिंग में कुछ एजेंसीज होती हैं तो उनके लिए कुछ बैंक के नॉर्म सेट होते हैं कि इतने करोड़ से ऊपर का जो लोन होगा उसकी हम थर्ड पार्टी रेटिंग करवाएंगे, क्रेडिट रेटिंग करवाएंगे। तो क्रेडिट रेटिंग के केस में क्या होता है साथियों, एक इंडिपेंडेंट जो है एजेंसी होती है जो उसकी क्रेडिट रेटिंग करती है उस कंपनी की, उस MSME की, उस इंडस्ट्री की, फर्म की।
और उसके हिसाब से एक स्कोर प्रोवाइड करती है, अपनी रिपोर्ट देती है और अपना रिस्क असेसमेंट वगैरह करके कि कितनी उसमें rating A plus, A double A, B plus, आपने ये सब सुना होगा साथियों। क्राइसिल जैसे है एक रेटिंग एजेंसी है, तो ऐसी और भी हैं। और ये रेटिंग एजेंसीज़ का काम होता है कि जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ हैं उनकी क्रेडिट वर्दीनेस को देखना, उन पर ओपिनियन देना। तो इसका क्या होता है साथियों, इसमें एक फ़ायदा कई सारे होते हैं, जैसे कि क्रेडिट जो है, अब बैंक्स ने क्या कर दिया है, जो रेटिंग जिस तरह की आती है जिस इंडस्ट्री की, तो इंटरेस्ट जो उनके लोन पे लगेगा वो भी उससे कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ होता है। जिनकी रेटिंग्स बहुत अच्छी होती हैं जिन इंडस्ट्रीज़ की, उनके जो लोन पे जो इंटरेस्ट लगता है वो उसमें कुछ रिलैक्सेशन बैंक देता है। साथ ही उन इंडस्ट्रीज़ को जिनकी रेटिंग अच्छी आती है उनको रिकग्निशन मिलती है ग्लोबल ट्रेड में, जो अगर उनकी कोई फॉरेन डीलिंग जो होती है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हैं, तो उसमें भी उनको बेनिफिट मिलता है, क्योंकि जो उनके पार्टनर्स हैं अगर रेटिंग अच्छी है तो वहाँ जो फॉरेन में जो पार्टी बैठी है या बैंक्स जो हैं फॉरेन के, वो उन पर ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि इसकी रेटिंग अच्छी है तो ये अच्छी कंपनी मानी जाएगी वो। साथ ही लोन मिलने में भी आसानी होती है बैंक्स के भी, क्योंकि बैंक को लगता है कि इसमें जिसकी रेटिंग अच्छी है उसके उनको लोन देने में बैंक का रिस्क कम है, तो वो आसानी से सैंक्शनिंग लोन की होती है। और जो वेंडर्स हैं या बायर्स हैं उनके, जो लोग सामान खरीद रहे हैं या उनको सामान उधार पे दे रहे हैं, तो उन सबको भी फैसिलिटी जो असेसमेंट जो होता है इनका रेटिंग जान के उनको, जिनकी रेटिंग अच्छी होती है तो उन पे ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं ये लोग भी। साथ ही जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री जो है वो उनको खुद को भी अगर उनकी रेटिंग कैसी आई है उसके बेसिस पे उनको आइडिया लगता है कि उनकी कहाँ कमियाँ हैं, कहाँ उन्हें सुधार करने की ज़रूरत है, तो अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेस के बारे में उनको पता लगता है और एग्जिस्टिंग जो ऑपरेशंस हैं उनमें वो कैसे सुधार कर सकते हैं, कैसे उसमें इम्प्रूवमेंट करते हैं, इसका भी रोड मैप तैयार होता है। साथियों सी जी टी एम एस E क्या होता है? Credit guarantee fund trust for micro and small enterprises, ये आपने ज़रूर सुना होगा। स्पेशली जो गवर्नमेंट स्कीम्स के लोन होते हैं जैसे मुद्रा लोन वगैरह हुआ या बाकी जो MSME के लोन हैं उनके केसेस में सी जी सी जी टी एम एस E का काफ़ी बड़ा रोल है। साथियों सी जी इसको बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ी थी? क्योंकि जब बैंक्स जो हैं, क्योंकि अब गवर्नमेंट का काफ़ी ज़्यादा जोर है कि उनको MICRO और स्मॉल जो इंडस्ट्रीज़ हैं इनको लोन दिया जाए बैंक्स की तरफ से, लेकिन बैंक्स को हमेशा डर रहता है कि अगर वो छोटी छोटी इंडस्ट्रीज़ को, स्टार्टअप्स को अगर लोन देंगे जिनका कोई पास्ट रिकॉर्ड ऐसा नहीं है, तो उनको ये लगता है कि हमारे जो काफ़ी सारे लोन जो हैं वो ख़राब हो सकते हैं। तो ऐसे केस में, या कई बार ऐसा भी होता है कि बैंक जो कोलेटरल की रिक्वायरमेंट करता है हंड्रेड परसेंट या उससे अधिक की कोलेटरल की रिक्वायरमेंट करता है, लेकिन जो ये फर्म्स हैं, MICRO और स्मॉल फर्म्स हैं, इनके पास उतना प्रॉपर्टी, उतना कोलेटरल नहीं होता है बैंक्स को देने के लिए।
तो उस केस में इनको फंडिंग मिलने में काफ़ी दिक्कत होती थी। तो इसीलिए क्या किया गया है, ये एक ट्रस्ट बनाया गया है जो कि अगर कोई बैंक ने जो इस क्राइटेरिया को मीट करता है, जो इसके तहत कवर है, C G T M S C coverage जिस लोन में मिला हुआ है, और अगर वो लोन डिफ़ॉल्ट करता है तो उसमें जो C G T M S C जो है फंड ट्रस्ट जो है वो बैंक को रिपे करेगा उनका जो लॉस जो हुआ है, जो पैसा उनका एन पी ए अगर खाता एन पी ए हो गया है तो उसकी जो क्राइटेरियाज़ हैं वो मीट करने के बाद में उनको रिफ़ंड करेगा ट्रस्ट। तो इसमें डिटेल्स देख लेते हैं साथियों, जो है C G T M S C क्या है, ट्रस्ट है established by government of India, ministry of medium small and micro enterprises and SIDBI. तो ये तीनों एंटिटीज़ जो हैं ये इसमें शामिल हैं C G T M S C trust में। और इसमें क्या है, दो दो करोड़ तक की जो फंड और non based non fund based credit limit है, इनको कवर किया जा सकता है। इनका साथियों ऐसा नहीं है अपने आप कवर हो जाती है, कोई भी लोन जो किया जाता है उसको C G T M S C में कवरेज लेने के लिए एक प्रॉपर प्रोसीजर है, उसकी एक गाइडलाइंस हैं, फॉर्म भर के जमा करना होता है। C G T M S C की फ़ीस भी जाती है, तो वो सब करके और C G T M S C coverage लिया जाता है। लेकिन इसकी मैक्सिमम लिमिट जो है वो दो दो करोड़ तक है। और बैंक्स ने अपने इंडिविजुअल वो भी बना रखे हैं कि कितनी लिमिट तक के जो है ब्रांच खुद कर सकती है, या फिर ज़्यादा लिमिट का अगर कवरेज लेना है तो उसमें हायर अथॉरिटीज़ की परमिशन की ज़रूरत पड़ती है। तो वो डिफरेंट बैंक का डिफरेंट क्राइटेरिया है। तो दो करोड़ तक की जो है लिमिट्स जो हैं वो कवर की जा सकती हैं, प्रोवाइडेड कि उनको जो है कोलेटरल फ्री लोन दिया गया है, यानी कि वो थर्ड पार्टी गारंटी नहीं है उसमें ली हुई बैंक ने और कोलेटरल ली हुई नहीं है। जिसमें कोलेटरल या थर्ड पार्टी गारंटी अगर बैंक लेता है उस लोन में तो फिर C G T M S C coverage उस लोन में नहीं मिलेगा। तो आप एक ही चीज़ ले सकते हैं बैंक, या तो कोलेटरल और थर्ड पार्टी गारंटी ले लें या फिर C G T M S C coverage ले लें। इसमें साथियों अलग अलग कवरेज हैं, किसी में किसी केस में 85 परसेंट है, किसी में 75 है, किसी केस में कम 50 परसेंट भी हो सकता है। तो ये अलग अलग हैं, देख लेते हैं ये कैसे हैं। इसमें 85 परसेंट है साथियों MICRO जो एंटरप्राइजेज हैं, जो छोटे लोन हैं, जिसमें पाँच लाख तक का जो लोन है उस केसेस में पिचासी परसेंट तक की जो गारंटी कवर है वो C G T M S C से मिल जाता है। पचास परसेंट मिलता है उन केसेस में जहाँ पे क्रेडिट लिमिट जो है दस लाख से एक करोड़ है और जो बोरोवर है वो रिटेल ट्रेड में एक्टिविटी में शामिल है, रिटेल ट्रेड एक्टिविटी कर रहा है, तो उस केस में पचास परसेंट का ही कवर मिलेगा दस लाख से एक करोड़ तक की लिमिट में। साथ ही अस्सी परसेंट लिमिट जो कवरेज दिया हुआ है, ये अलग कैटेगरी, दो कैटेगरी हैं इनमें, जहाँ पे एट्टी परसेंट कवरेज मिलता है, जिसमें कि जो भी जो इंडस्ट्रीज़ हैं जो कि महिलाओं द्वारा ओन्ड हैं या ऑपरेट की जाती हैं, जिनको जिनकी मालिक जो हैं महिलाएं हैं, तो उन केसेस में भी एट्टी परसेंट तक की जो है कवरेज जो है, गारंटी कवरेज जो है वो C G T M S C से मिल जाता है। साथ ही नॉर्थ ईस्ट में जो भी क्रेडिट फैसिलिटी दी जाएंगी पचास लाख तक की, उनमें भी एट्टी परसेंट कवरेज जो है C G T M S C से मिलता है। और अगर साथियों डिफ़ॉल्ट होता है, जैसा कि मैंने बताया कि डिफ़ॉल्ट केस केस में ट्रस्ट क्या है सेवेंटी फाइव परसेंट तक का जो क्लेम सेटलमेंट है वो कर देता है।
किसको लेंडिंग इंस्टीट्यूशन को दे देता है, लेकिन इनकी कुछ गाइडलाइंस हैं, क्राइटेरियाज हैं, वो मीट करने होते हैं कि जैसे कि उसमें एक कॉमन है कि एक बार जब एनपीए हो जाए उसके बाद में बैंक को जो प्रोसीजर है वो फॉलो करना होता है। बैंक को अपनी तरफ से कोशिश करनी है एनपीए रिकवरी की और बाकायदा जो आरसी वगैरह जो है या सूट फाइल जो करना है, जिन जिन जो एलिजिबल केसेस हैं वो सब करना होता है। उसके बाद भी नहीं आता है तो उस टाइम लिमिट के बाद में वो रिफ़ंड के लिए C G T M S C coverage avail करने के लिए C G T M S C से अपना क्लेम लेने के लिए फॉर्म फिल करके और वो पोर्टल पे उनके सबमिट करना होता है। उस केस में जो C G T M S C है वो उनका क्लेम सेटलमेंट कर लेता है अगर सब कुछ चीज़ें ऑर्डर में होती हैं। क्लस्टर बेस अप्रोच क्या होती है साथियों, MSME फंडिंग में अलग अलग तरह की अप्रोचेज़ हैं। एक क्लस्टर बेस है जहाँ पे एक तरह की इंडस्ट्रीज़ को एक जगह इकट्ठा कर दिया जाता है और क्योंकि उन पे ऊपर एक जैसी गाइडलाइंस लागू होती हैं तो उस तरह से उनको फंडिंग की जाती है। इसमें क्या है, clustering is an approach adopted by the new age financial companies to streamline the process of making credit accessible to MSMEs। ये जो फाइनेंशियल कंपनीज हैं, एन बी एफ सीज़ हैं, बैंक्स हैं, ये लोग क्या करते हैं, जो एक क्लस्टरिंग बेस्ड अप्रोच अपनाते हैं, कई सारी इंडस्ट्रीज़ को क्लस्टर बना के और MSMEs को फंडिंग करते हैं। और इसमें डाइवर्स बिजनेस जो है उनको मल्टीपल ग्रुप में सिमिलर डेटा पॉइंट पे जो है इकट्ठा कर लेते हैं। साथ ही जो मेजर बेनिफिट इसमें साथियों क्या होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज़ जो हैं, पावर, रोड, ड्रेनेज, इन सब की फैसिलिटीज़ होती हैं, इनमें इकट्ठा उनको कॉमन मिल जाता है। साथ ही जो स्टेट गवर्नमेंट है, लैंड और शेड जो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है, ये मिल जाता है। Ease in getting statutory clearance, clearance आसानी से मिल जाता है क्योंकि एक साथ ही एक जैसी इंडस्ट्रीज़ होती हैं, एक साथ काम कर रही होती हैं, एक साथ उनको फंडिंग होती है, तो उनके जो क्लियरेंस वगैरह हैं या अप्रूवल्स जो हैं वो सब भी मिल जाते हैं। साथ ही स्किल्ड लेबर और रॉ मटेरियल वगैरह भी आसानी से उपलब्ध हो जाता है। तो साथियों इस चैप्टर में इतना ही था। यूनिट में MSME के बारे में हमने जाना इस वीडियो में।